Hello dear students, exclusive English practice book के इस सीरीज़ में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम लोग भारत इज़ माय होम के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस को देखने वाले हैं, तो देखते रहिए इस वीडियो को। भारत इज़ माय होम, इसका समरी हमने पहले ही कंप्लीट कर लिया है। अब हम उसके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है Bharat is my home is written by doctor Zakir Hussain. Bharat is my home किसके द्वारा लिखा गया है? तो doctor Zakir Hussain. Doctor Zakir Hussain become the president of India in, doctor Zakir Hussain India के प्रेसिडेंट कब बने? तो इसका जो आंसर है वो है 1967। Where was doctor Zakir Hussain born? कहाँ पर डॉक्टर Zakir Hussain का जन्म हुआ था? तो Hyderabad. When was doctor Zakir Hussain born? 1897। 1897। Doctor Zakir Hussain took the oath as the, doctor Zakir Hussain ने शपथ ग्रहण किस रूप में किया, किसके लिए, किसके रूप में किया था, ये आपने समरी में भी देखा, president. Doctor Zakir Hussain delivered his speech in, doctor Zakir Hussain ने अपने भाषण को, स्पीच को कब दिया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है 1967। तो एक चीज़ आप लोग याद रखिएगा कि 1967 को इन्होंने शपथ ग्रहण भी किया था और जब शपथ ग्रहण किया था तो तभी तो स्पीच देंगे, तो इसी ईस्वी में शपथ ग्रहण भी किया और स्पीच भी दिया। Dash was the role model of doctor Zakir Hussain. ये हमने समरी में भी पढ़ा था कि डॉक्टर Zakir Hussain के रोल मॉडल कौन है, तो doctor Radhakrishnan, Sarvepalli Radhakrishnan. Doctor Zakir Hussain was a great nationalist who was overwhelmed by the trust his people have placed in him. उनके लोगों का उस पर भरोसा करने से कौन अभिभूत थे? तो doctor Zakir Hussain. Who has taken the oath of loyalty of the constitution of India. Constitution का मतलब होता है संविधान, जो कि पहले भी आपने जान चुका है। लॉयल्टी का मतलब वफादारी, ईमानदारी। तो संविधान के लिए लॉयल्टी का शपथ ग्रहण किसने ग्रहण किया था? तो doctor Zakir Hussain. The past is dash dash dash. Doctor Zakir Hussain के according past is alive and dynamic. Dash dash said that Bharat is my home and its people are my family. किसने कहा था कि भारत मेरा घर है और यहाँ के लोग मेरे परिवार के जैसे हैं? तो doctor Zakir Hussain.
Who entered the office in a spirit of prayerful humanity and total dedication. Total dedication के साथ, पूरा निष्ठा भाव के साथ, ह्यूमैनिटी के साथ प्रेफुली कौन एंटर्ड हुए ऑफिस में? तो doctor Zakir Hussain. Dash dash is the prime instrument of nation building. Nation को राष्ट्र के निर्माण के लिए सबसे बड़ा प्राइम इंस्ट्रूमेंट क्या है? तो एजुकेशन। ये हमने समरी में भी देखा था। The Indian culture is the best example of, Indian culture जो है वो बेस्ट एग्जाम्पल है किसका? यूनिटी का है, एकता का, एकता का एग्जाम्पल है, उदाहरण है। The word erudition stand for, यानी कि ये जो वर्ड है उसका क्या मतलब है, किसके लिए स्टैंड है? तो वो है great knowledge. India become a republic in, ये तो सबको पता है कि हमारा Bharat गणतंत्र कब हुआ था। Bharat Ratna was given to doctor Zakir Hussain in, Bharat Ratna doctor Zakir Hussain को किस ईस्वी में दिया गया था? तो 1963। तो यहाँ पर यह भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ सकता है कि डॉक्टर Zakir Hussain को किस अवार्ड से नवाजा गया था? तो Bharat Ratna. During a life time doctor Radhakrishnan devoted to the pursuit of, यानी कि राधाकृष्णन अपने जीवन के कालखंड में किसके लिए समर्पित रहे? तो ग्रेट नॉलेज एंड ट्रस्ट। कुछ और भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको देख लेना काफ़ी ज़रूरी है कि doctor Zakir Hussain first Muslim president of India, तो Bharat के जो सबसे पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट थे वो थे डॉक्टर Zakir Hussain. लेकिन डॉक्टर Zakir Hussain तीसरे प्रेसिडेंट थे इंडिया के, यानी कि मुस्लिम पहले थे और तीसरे प्रेसिडेंट थे इंडिया के। Doctor Zakir Hussain also served as a governor of Bihar, यानी कि यहाँ पर एक क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि Bihar में भी डॉक्टर Zakir Hussain ने सेवा दिया है, किस रूप में? गवर्नर के रूप में। इसको किसी भी प्रकार से पूछ सकता है, तो आपको याद रखना है। Doctor Zakir Hussain also is a great freedom fighter and nationalist. Bharat is my home is an extract from the speech deliver by doctor Zakir Hussain, यानी कि ये क्या है कि स्पीच है डॉक्टर Zakir Hussain के द्वारा दिया गया जब ये शपथ ग्रहण कर रहे थे प्रेसिडेंट के रूप में, इंडिया के प्रेसिडेंट के रूप में जब ये शपथ ग्रहण कर रहे थे तब इन्होंने ये जो है कि स्पीच दिया था। स्पीच कब दिया था? 1967 में। और एक चीज़ और आप लोग याद रखिएगा कि 1967 में इन्होंने शपथ ग्रहण किया और स्पीच दिया और 1969 में इनकी मृत्यु हो गई न्यू दिल्ली में। नीचे कुछ वर्ड मीनिंग दिए गए हैं, आप इन्हें नोट कर सकते हैं या इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट का इंतज़ार रहेगा। ये वीडियो आपके कितने हेल्प में आया ये तो बताइएगा ही, और इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करिएगा। आगे मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में।